Welcome friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। आ, कल दरोगा का एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है बाईस सौ तेरह मेंस, और ये दरोगा का लगातार तीसरा एग्जामिनेशन था जो पिछले तीन चार वर्षों में हुआ है। सबसे बड़ा एग्जामिनेशन था। अगली वैकेंसी आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा चार पाँच महीना का, और मे बी इस महीना आ, साल के लास्ट तक भी आ सकता है। अब बात है ये जो एग्जामिनेशन देकर बच्चे आए हैं, कट ऑफ क्या रहने वाला है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इस बार देखने को मिली बदलाव। इस बार जितने भी क्वेश्चंस थे वो बिल्कुल आपको किसी न किसी एग्जामिनेशन में पूछे हुए क्वेश्चंस को ही रिपीट किया गया था। मतलब कि नयानेस, न्यूनेस नहीं था। जितने भी क्वेश्चंस थे, चाहे वो हार्ड था या इजी था, सब के सब किसी न किसी एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। मैथ और रीजनिंग को थोड़ा सा घटाया गया था, और जितना घटाया गया था पिछले वर्ष के कंपेरिजन में उतना आपको जीएस के क्वेश्चंस को ऐड किया गया था। तो इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रख करके इस तरह का अनुमान है कि कट ऑफ थोड़ा सा, चाहे वो मतलब कि दौड़ के लिए कॉल की बात हो या फिर आपको फाइनल सिलेक्शन के लिए बात हो, पिछले बार के कंपेरिजन में आपको कम जा सकता है, उस पर भी बात होगी। तो कट ऑफ हम लोग इस वीडियो के अंत में डिटेल्स डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्या रहा था पूरा कल एग्जामिनेशन, उसको देख लेते हैं। दरोगा सार्जेंट परीक्षा में सामान्य रहे सवाल, पंचानवे प्रतिशत रही उपस्थिति। राज्य के सड़सठ केंद्रों पर दो पालियों में हुई थी परीक्षा, ठीक है ना। यहाँ पर बतलाया गया है कि BiharPolice अवर सेवा आयोग Bpssc की ओर से पुलिस अवर निरीक्षक दरोगा प्रारक्ष अवर निरीक्षक सार्जेंट के बारह सौ तेरह सीटों की नियुक्ति के लिए राज्य के सड़सठ केंद्रों पर परीक्षा आयोजित की गई। इसके लिए दो पालियों में परीक्षा पटना गया मुजफ्फरपुर जिले में लिए गए थे। पटना में आपको सर्वाधिक बयालीस, मुजफ्फरपुर में सत्रह और जो है आपको गया में आठ सहित कुल सड़सठ केंद्रों पर परीक्षा था, ठीक है ना। आयोग के अध्यक्ष पूर्व डीजी सुनीत कुमार ने बताया कि परीक्षा पूरी तरह शांतिपूर्ण हुई। इसके तहत दरोगा के उन्नीस सौ अंठानवे और सार्जेंट के दो सौ पंद्रह पदों के लिए नियुक्ति होनी है। परीक्षा में लगभग पंचानवे परसेंट उपस्थिति रही। अभ्यर्थियों की प्रथम पाली सामान्य हिंदी के प्रश्न पूछे गए थे जो बिल्कुल आसान थे। दूसरी पाली के प्रश्न सामान्य अध्ययन के मध्यम स्तर के प्रश्न पूछे गए थे, आपको इजी टू मॉडरेट था, ठीक है ना। जो पीटी में जिस तरह से मॉडरेट टू हार्ड था उस तरह का क्वेश्चन नहीं था, इजी टू मॉडरेट आपको यहाँ पे देखने को मिले थे। किसमें? तो जीएस के पेपर टू में, ठीक है ना। इतिहास के पंद्रह से सत्रह प्रश्न पूछे गए थे, प्रत्येक गलत उत्तर पर आपको 0.2 अंक काटे जाएंगे। भूगोल में सात से आठ प्रश्न, राज्य व्यवस्था से तीन से चार प्रश्न, बिहार स्पेशल से एक से दो, गणित और तर्कशक्ति से दस से बारह प्रश्न पूछे गए थे। प्रतियोगी परीक्षा विशेषज्ञ डॉक्टर रहमान के अनुसार जिन छात्रों ने टेक्स्ट बुक एनसीईआरटी आदि का अध्ययन किया है उनकी परीक्षा निश्चित रूप से अच्छी गई होगी। कट ऑफ अंक की बात करें तो सामान्य वर्ग के लिए सत्तर पचहत्तर, ये गुरु रहमान का अनुमान है सत्तर से पचहत्तर, ईडब्ल्यूएस के लिए अड़सठ से बहत्तर, ओबीसी के लिए सत्तर से बहत्तर और ईबीसी के लिए आपको सिक्सटी नाइन से सेवेंटी वन, अनुसूचित जाति के लिए आपको बासठ से पैंसठ, अनुसूचित जनजाति के लिए कट ऑफ चौंसठ से छियासठ और सभी तरह के महिलाओं के लिए यहाँ पे अंठावन से बासठ की बात की जा रही है। तो आइए सबसे पहले आप जान लीजिए कि जिन्होंने भी एनसीईआरटी सार संग्रह पढ़ा था, हाँ, उनको थोड़ा सा तो यहाँ पे फ़ायदा हुआ है, इसमें अनडाउटेबल है। जो पिछले साल के आ, मतलब कि सत्रह सत्रह से लेकर के उसके बाद चौबीस सौ छियालीस और ई एस I mains के क्वेश्चन को देखा होगा, देख कर गए होंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को, तो उनको छः क्वेश्चन का, पाँच से छः क्वेश्चन का डायरेक्ट फ़ायदा उनको हुआ होगा दूसरे छात्रों के कंपेरिजन में। और मैंने पहले ही कहा कि जितने भी क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे क्वेश्चंस आपको आ, किसी ना किसी एग्जामिनेशन में पूर्व में पूछे गए थे। तो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर न्यूनेस किसी भी क्वेश्चन में नहीं था, ठीक है ना। 99.9% क्वेश्चंस, चाहे वो किसी भी एग्जामिनेशन में, भारत के किसी रेलवे हो, एनटीपीसी हो, या फिर आपको पीसीएस हो, या फिर स्टेट पीसीएस हो, कहीं ना कहीं एसएससी हो, उसमें पीछे ही जा चुके थे क्वेश्चंस, ठीक है। तो और आप मैथ पिछली बार कंपटीशन में जो तेईस मैथ रीजनिंग पूछा गया था, अब यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह एवरेज पंद्रह के आसपास पूछा गया है, तो ऑब्वियसली इसकी वजह से आपको कट ऑफ तो थोड़ा सा कम जाएंगे। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग को कट ऑफ क्या रहने वाला है। यदि आप यू आर हैं, you are mail हैं, और यदि आप तिहत्तर के आसपास आ रहे हैं, एक क्वेश्चन प्लस माइनस आ रहे हैं, एग्जैक्ट मैं इसके बात कर रहा हूँ। अच्छा तो, अच्छा आप बताइएगा कि क्वेश्चन कहाँ से आप आंसर मिलाएं, तो हमने अपने चैनल पर जो वीडियो अपलोड किया है उससे आंसर मिलाए, वो आंसर आपको ऑलमोस्ट बहुत ही एक्यूरेसी है, हाई एक्यूरेसी के साथ उसको सेट किया गया है। दो क्वेश्चंस के आंसर बदलाए गए हैं, उसको भी देखने के बाद आप मिला लीजिए। यदि आप you are mail हैं, तिहत्तर प्लस मान के चल सकते हैं, तिहत्तर से पचहत्तर के बीच में आप आ रहे हैं, तिहत्तर प्लस ही मान के चलिए, तो आपको निश्चित रूप से इन आ, मतलब कि दौड़ के लिए कॉल आ जाएगा। ये मैं फाइनल मेरिट की बात नहीं कर रहा हूँ, फाइनल मेरिट की बात आ, बाद में होगी। उसी तरह से आप यदि आप बीसी मेल हैं, बीसी मेल हैं और बहत्तर के आसपास हैं, ठीक है ना, तो मे बी आपको कॉल आ सकता है। और उसके बाद वो इसी तरह से आप ई डब्ल्यू एस हैं, ई डब्ल्यू एस हैं, सत्तर प्लस हैं, आपको सत्तर प्लस हैं तो आपको कॉल आ सकता है। सत्तर और ई वी एस हैं, ई बी सी हैं, E B C, E B C male है, ई बी सी मेल है और ई बी सी मेल है आपको वही सिक्सटी नाइन से लेकर के सेवेंटी टू के बीच में है तो आपको कॉल आ सकता है, ठीक है ना। और एस सी के लिए, एस सी के लिए आपको S C, S C male है, एस सी मेल है तो आप सिक्सटी एट और एस एस टी मेल है तो आप वही एस टी मेल को बहुत ज़्यादा नहीं, आप एस टी मेल को सेवेंटी के आसपास मान सकते हैं, सिक्सटी नाइन सेवेंटी के आसपास इतना प्लस होना चाहिए आपके पास, कम से कम इतना प्लस होना ही चाहिए, ठीक है ना, तो आपको लिए दौड़ के कॉल आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फीमेल की बात कीजिएगा तो सबसे नीचे मैं एससी फीमेल की बात करूंगा, एससी फीमेल की बात करूंगा तो यदि उनका पचपन के आसपास भी सही आ रहा है मेरे वीडियो से तो उम्मीद कर सकें कि उनका कॉल हो सकता है। बाकी महिलाओं का उसी से वेरी करके आपको sixty, sixty two, sixty five तक जा सकता है, ठीक है ना, महिलाओं का मैं बता रहा हूँ जो जनरल कैटेगरी वगैरह के हैं। तो जनरल कैटेगरी में किन्हीं महिलाओं को यदि चौंसठ पैंसठ के आसपास भी आ रहा है तो आ सकता है। अब बात करते हैं मेरिट का।
Merit निश्चित रूप से पिछले बार से आपको थोड़ा सा तो कम जाएगा, और अभी मेरिट की बात करना थोड़ा सा जल्दबाजी हो जाएगा, क्योंकि देखना होगा कि कितने लोग दौड़ पास करते हैं वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन हाँ, पिछले और जो आपको मेरिट के लिए, हालांकि मेरिट का तो स्पेसिफाइड दरोगा के लिए आपको पता है कि नहीं निकाला गया था, सार्जेंट के पोस्ट का ही कट ऑफ आपको निकाल दिया गया, उसी के आधार पर सब लोगों ने अपना कट ऑफ जो एक्सपेक्टुलेट किया था, जैसे जनरल के लिए पिछला बार दरोगा के लिए अस्सी के पास पास हुआ था, अस्सी प्लस हुआ था, ओबीसी मेल के लिए आपको अठहत्तर प्लस, ऐसा छात्रों का, बहुत सारे छात्रों का अनुमान है कि इसके बाद दरोगा पर सिलेक्शन हुआ था। तो इस बार यदि आप मेरिट की, फाइनल मेरिट की बात कीजिएगा, तो पिछला बार जितना भी मेरिट बना था उससे निश्चित रूप से आपको एक क्वेश्चन या डेढ़ क्वेश्चन या दो क्वेश्चन तक आपको कम होने के साथ हैं, यानी कि एक से दो क्वेश्चन आपको उससे पिछला मेरिट से कम होगा। हालांकि बहुत ज़्यादा कम नहीं होगा, इसके बीच में वेरी करेगा, एक से दो क्वेश्चन के बीच में वेरी करेगा, या तो एक क्वेश्चन कम रहेगा यानी कि दो नंबर, या फिर आपको चार नंबर तक कम हो रह सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा वेरी नहीं करेगा। हाँ, कम आने का रीज़न यही है कि जो पिछला बार आपको मैथ रीजनिंग था तेईस पूछा गया था, ठीक है ना, तो वो तेईस के बदले में अब यहाँ पे देख लीजिए पंद्रह से सत्रह या अठारह के आसपास ही पूछा गया है, और ये जो गैप गया है उसको जीएस के क्वेश्चन से भरा गया है, और जीएस का क्वेश्चन आपको पता है कि किसी का सही जा सकता है, किसी का गलत जा सकता है, लेकिन मैथ रीजनिंग आप जो बना देते हैं वो सही ही जाएगा। और यहाँ पर आपको जो इस सेट में मैथ रीजनिंग थे कल वाले सेट में, वो बहुत ही ईजी लेवल के क्वेश्चन थे और बहुत सारे क्वेश्चन आपको ईजी टू मॉडरेट थे, तो इसीलिए भी बहुत ज़्यादा कम जाने की संभावना नहीं है। इस चीज़ को भी आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। हाँ, लेकिन पिछले बार कंपेरिजन में भी आपको एक से दो क्वेश्चन आपको जा सकता है। तो ये तो आपको एक प्रारंभिक अनुमान है कि इस बार जो एग्जामिनेशन हुआ है वो किस तरह से आगे बढ़ सकता है। आप मेरे चैनल पर जो वीडियो अपलोड किया गया है उससे मिला लीजिए और देख लीजिए कि आप इस कट ऑफ रेंज में हैं, आइदर मेरे द्वारा बताया गया कट ऑफ रेंज में और या फिर इस पेपर के कट ऑफ रेंज में है, तो निश्चित रूप से आ, और उससे यदि आप दो चार प्लस में हैं तो आप उम्मीद रखिए कि आपका मेरिट निश्चित रूप से बन जाएगा और आपको फिजिकल में लगना चाहिए। विशेष जो छूट रहे हैं इस कट ऑफ रेंज से भी छूट रहे हैं, उनके लिए मैं कहूँगा कि अभी तक जब तक ये आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाए, क्योंकि हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस के आयोग आंसर ऑल्टर कर दे या कुछ भी कर दे, तो इधर उधर हो सकता है, ठीक है ना। तो इसलिए अभी आप उम्मीद का दावा नहीं छोड़ें जब तक कि आपको फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता है इसका, और रिजल्ट आपको जल्दी आएंगे, इस बात की भी मैं संभावना बता रहा हूँ कि विद इन एक मंथ, एक मंथ एवरेज आपको आ जाएंगे, इसके रिजल्ट आ जाएंगे, आपको देखने को मिल जाएगा। तो फिजिकल, और जिनका अच्छा है मतलब नंबर आ रहा है, तो फिजिकल की तैयारी निश्चित रूप से करेंगे, क्योंकि फिजिकल में भी पिछले बार हाई जंप में बहुत सारे फेल हो गए थे और बहुत सारे कारण हो गए थे, तो फिजिकल के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, इसलिए फिजिकल की आप तैयारी करें जिनका बहुत ज़्यादा अच्छा नंबर आ रहा है। इस वीडियो में बताया गया कट ऑफ के अकॉर्डिंग आपको चार नंबर पाँच नंबर प्लस में है। ये नंबर की मैं बात कर रहा हूँ तब क्वेश्चंस की बात मैं करता हूँ, ठीक है ना। यदि प्लस है तो आप निश्चित रूप से लगें, और जिनका थोड़ा सा कम है वो थोड़ा सा वेट कर लें, ठीक है ना। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, बाकी जो भी डिटेल होगा वो जल्द से जल्द आपको अवगत करवाया जाएगा।